टेल आइकन on the YouTube YouTube आप and never miss another update Good Morning Friend स्वागत है आप सभी लोगों का मेरी YouTube channel Computer Tagian में आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Compound Entry Compound Entry में कुछ कोश्चन के बारे में तो Compound Entry में जो हमारा Rule होता उसमें आपका Same Date होना चाहिए आपको पिछली वीडियो में बताया गया था कि उसमें क्या क्या रूल है और क्या क्या नियम है उस अभी आपको बताया गया था तो उस वीडियो को अगर नहीं आप देखें हैं तो चैनल पे आप विजिट करके वहां से आप देख सकते हैं इसके वासे इसमें आपका सेम डेट होना चाहिए, सेम ट्रांजेशन होना चाहिए, उसके वासे सेम एकाउंट होना चाहिए, जब यह तीनों आपको मिलते रहेंगे तब ही आपो compound entry आप कर सकते हैं, अन्यता ओ compound entry नहीं होगी आपकी जनरल entry होगी, तो दो entry होती है, एक आपक आपको सभी रहेगा तब आपको कंपाउंड इंट्री कर सकते हैं तो अमारा दिया हुआ है जैसे पिछले वीडियो में बताया गया था अब इसमें माल देक वान आपको बताया जा रहा था अब इस वीडियो में आपको question 5 बता जाएंगे जो आपको very important रहेंगे compound entry में तो जो question number 1 है तो यह आपका question दिया हुआ as on date जो आपका date है इस date में आपका 7-1-2020 में transaction हो रहा है कह रहा है यारपी company expense खर्ष करती है यारपी company जो है expense खर्ष करती है यह अपना पैसा खर्ष करती है किस पर वायजेश पर वायजेश पर पेड करती है कितना 900 उपी उसके वाद से commission paid करती है 700 उपी यहां पर आप आर्यस लिख लेंगे तभी आपकी question सही होगा और इंट जबाब करेंगे तभी आप आर्यस जरूर लिखेंगे इसमें रेंट पैड आर्यस 1200 उपी मतलब क्या हो रहा है दिया जा रहा है इसमें भी पेड हो रहा है पेड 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 सभी में आपका पैसा दिया जा आप डेट आपको मिल गया और ट्रांजिक्षान आपको मिल गया रहा है पेड़ दिया जा रहा है आप इसकी इंट्री करने के लिए आपकोंड इंट्री में इसकी कर सकती है है तो कैसे करेंगे, सबसे पहले वाइजेज पेड हो रहा है, वाइजेज पेड हो रहा है, वाइजेज दिया जा रहा है, कितना, 900 रूपी, तो हमारा क्या हो जाएगा, वाइजेज, हमारा डेबिट हो जाएगा, तो इसमें कैसे इंट्री करेंगे, लिखेंगे वाइजेज, एकाउंट, डेबिट, आर्यास 900 उपीज, उसके बाद से क्या है, कमीशन, कमीशन एकाउंट, डेबिट, आर्यास 700 उपीज, उसके बाद से आपका है, रेंट, एकाउंट, डेबिट, यह सभी आपके डेबिट एकाउंट है, इस तरह से आप इसको लिख लेंगे, आर्यास 1200 उपीज, उसके बाद से लास्ट आपका क्या है, टेलिफोन, बिल, एकाउंट, डेबिट, आर्यास, कितना है, 2000 रूपीज, इस तरह से आप debit balance को लिख लिए हैं उसमें आपको rule बताया गया था दो या दो से अधिक account debit हो सकते हैं और एक account आपका credit हो सकता है या फिर इस तरह से आपको कुछ rule बताया गया था जो पिछले वीडियो में जाकर कि आप देख सकते हैं उसके वाद से यहां पर तू लगाएंगे उसके वाद से लाष्ट में क्या ओर रहा कैस हमेशा दिया जा रहा कैस इसमें क्या ओर रहा दिया रहा तहां पर क्या जाएगा cash account credit कि अभि इन जो हमारा 900 700 1200 2000 रुपीज हैं इन सा भी को हम क्या करेंगे जोड़ेंगे तो जोडने के बाद से आपका आ जायागा 48, 100 रुपीज इस तरह से आप credit balance भी हो गया और आपका debit balance भी हो गया अब इसका narration हमको लिखना है जैसे हम journal लिंटी कर रहते हैं वैसे ही इसमें है तेकिन इसमें है आपका 2 या 2 से अधिक account debit हो सकते हैं एक account credit या फिर 2 या 2 से account हमारे क्या हो सकते हैं credit हो सकते हैं या फिर एक account debit तो इसमें हमारा क्या debit हैं और उसके वास से credit है तो इसका narration लिखेंगे being इसमें आपको कुछ जो question कर रहा है question आपको ज्यादैंगा या जा रहा है तिसमें आप direct इसमें लिख सकते हैं being compound entry पास्ट, इस तरह से हम, इसकी इनट्रिग कर सकते हैं, next question देखते हैं, second question आपका यहीNS है, second question में, जो, दिया हुआ, as on date, date हमारा काई, ल natuurlijk 2020 अब कर दिआ जा रहा है राहूल को कैस दिया जा रहारा है राहूल को फो तो कैस एकाउंट हमारा क्या हो जाएगा क्रेडिट अब राहूल कि औजाएगा डेबिट ते सबसे पहले हम इसको जानेंगे compound entry है कि नहीं इसमें date मिल गया transaction आपको same मिल जा रहा है पीड दिया जा रहा है अब उसके वासे account हमारे क्या personal account है तिसमें हम entry करेंगे compound entry की कैसे करेंगे तो इसमें हमारा क्या हो जाएगा cash paid राहूल तो राहूल क्या हो जाएगा debit तो सबसे पहले हम debit balance को लिखते हैं तो क्या जाएगा राहूल account debit आर्यस 14,000 रूपीज उसके वासे ऐसे मोहन है सुनील है अर्विंद है तिन सभी को हम क्या करेंगे इस तरह से हम लिख लेंगे मोहन एकाउंट debit आर्यस 2,000 रूपीज सुनील एकाउंट debit आर्यस 1,600 रूपीज अर्विंद एकाउंट debit आर्यस 900 रूपीज अभी लिख लेंगे अब इस यह आपका debit balance हो गया अब इस credit balance में हम 2 लगाते हैं 2 लगाने के बाद से क्या दिया जा रहा है कैस दिया जा रहा है क्या आ जाएगा कैस एकाउंट credit आर्यस अब यह जो सभी पैसे आपको रूपय दिये जा रहा है इन सभी को हम क्या करेंगे जोड लेंगे तो जोडने के बाद से यहां पर आपका आ जायागा आपको जोडने के बाद से इतना आपको पैसे आ जाएंगे ठाराजार पांसो एक्टिन थाउजंड फाइफंड रूपीज अब इसका narration कैसे लिखेंगे के लिखने के लिए आपको सबसे पहले आपको ब्रैक्र लगाना होगा उसके बाद से बीइंग लिखेंगे उसके बाद से यहां पर आप लिख देंगे कैस कि पेट राहुल कामा लगाएंगे मोहन उसके वाद से सुनील है कामा अर्विन इस तरह से हम लिख सकते हैं या फिर अगर आप लिखना चाहते हैं एक और इसका नरेशन तो आप लिख सकते हैं बेंग कमपॉंड इंट्री पास ये भी आपका सही रहेगा तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिं जै भारत